हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? Welcome back to Job University में प्रकाश। ईएसआईसी की रिक्रूटमेंट के रिगार्डिंग बहुत सारे कैंडिडेट्स लगातार पूछ रहे थे कि इसकी रिक्रूटमेंट 2023 में देखने को मिलेगी या नहीं, क्योंकि 2022 में जो रिक्रूटमेंट हुई थी उसमें बहुत सारी वैकेंसी देखने को मिली थी, ESIC, UDC, MTS, steno और साथ ही साथ एसएसओ यानी सोशल सिक्योरिटी ऑफिसर के पोस्ट में भी बहुत सारी वैकेंसीज देखने को मिली थी। लास्ट ईयर जब आरटीआई फाइल की गई थी तो उसमें बहुत सारी वैकेंसी शो की गई थी, लेकिन उन वैकेंसीज पर रिक्रूटमेंट पिछले साल नहीं हुआ था। तो यानी कि ईएसआईसी में अभी बहुत सारी वैकेंसीज है UDC के पोस्ट में, SSO के पोस्ट में, MTS के पोस्ट में एंड स्टेनो के पोस्ट में। तो ESIC SSO की नोटिफिकेशन के रिगार्डिंग एक बहुत बड़ी अपडेट आई है आकाश सर की तरफ से। ESIC SSO की नोटिफिकेशन आपको फरवरी के सेकंड या थर्ड वीक में देखने को मिल सकती है, मैक्सिमम फोर्थ वीक तक आपको नोटिफिकेशन देखने को मिल सकती है। और साथ ही साथ अगर एग्जाम डेट की बात करें तो ESIC SSO की एग्जाम अप्रैल के फर्स्ट वीक में एक्सपेक्टेड है, यानी कि बहुत कम टाइम आपको मिलेगा एंड वैकेंसीज इस बार अच्छी खासी देखने को मिल सकती है। तो उसके लिए आप प्रिपरेशन बहुत अच्छे से करना है। ESIC SSO की जो जॉब रहती है, सोशल सिक्योरिटी ऑफिसर की जॉब रहती है, ऑफिसर पोस्ट की जॉब है, ग्रेजुएशन रिक्वायर्ड रहता है, बहुत ही अच्छी जॉब है, बहुत ही बेहतरीन जॉब है। इसके रिगार्डिंग मैंने डिटेल वीडियोस बनाई हुई है जॉब प्रोफाइल के रिगार्डिंग और साथ ही साथ सैलरी कितनी मिलती है, सैलरी की वीडियो मैं सैलरी मैं इसमें अटैच कर दे रहा हूँ, तो आप वीडियो देख लेना, उसमें सैलरी आपको पता चल जाएगी कि एसएसए को पोस्ट में सैलरी कितनी मिलती है। और अगर ESIC, UDC, steno and MTS की बात करें तो एक्सपेक्टेड है कि सेकंड हाफ में, यानी कि ईयर के सेकंड हाफ में आपको नोटिफिकेशन का देखने को मिल सकती है। लेकिन अभी के लिए ESIC SSO की नोटिफिकेशन आपको बहुत जल्द देखने को मिलेगी, फरवरी के मंथ में देखने को मिलेगी, तो उसके लिए आप प्रिपरेशन स्टार्ट कर दो। और चलो आपको सैलरी स्लिप दिखा देता हूँ ESIC SSO की।
दोस्तों ये एक ESIC SSO की सैलरी स्लिप है। यहाँ आप देख सकते हो जनवरी 2022 यानी कि लेटेस्ट सैलरी स्लिप है। डेजिग्नेशन मैनेजर ग्रेड टू का रहता है। सिलेक्शन के बाद आपको पे स्केल मिलता है लेवल सेवन का, यानी कि बेसिक पे आपकी 44,900 रहती है। लेकिन ये जो पर्सन है इन्होंने दो साल पहले ज्वाइन किया था ईएसआईसी, तो इन्हें टोटल दो इंक्रीमेंट मिल चुकी है, इसलिए इनका बेसिक पे अभी हो चुका है 47,600। तो बेसिक पे मिला है 47,600, डीए अभी 31% चल रहा है तो डीए मिला हुआ है 14,756, एचआरए 27% मिला है क्योंकि ये जो पर्सन है ये एक्स कैटेगरी सिटी में रहते हैं। अगर आप वाई कैटेगरी सिटी में रहोगे या जेड कैटेगरी सिटी में रहोगे तो उसके अकॉर्डिंग ही आपको एचआरए मिलेगा। यहाँ इन्हें एचआरए मिला हुआ है 12,852। ट्रांसपोर्ट अलाउंस अगेन सिटी के ऊपर वेरी करता है। एक्स क्लास सिटी में आपको 3600 प्लस डीए मिलता है and Y category and Z category city में आपको 1800 प्लस डीए मिलता है। तो ये एक्स कैटेगरी सिटी में रह रहे हैं तो इनको इसलिए ट्रांसपोर्ट अलाउंस 3600 प्लस डीए मिला हुआ है, डीए 31% है, तो टोटल ट्रांसपोर्ट अलाउंस बना है 4716 रुपीज। तो यहाँ टोटल इनकी जो ग्रॉस सैलरी है वो बनी है 79,924 रुपीज। अब बात करते हैं डिडक्शंस की, तो प्रोफेशनल टैक्स 200 रुपीज डिडक्ट होता है, ईएसआईसी कंट्रीब्यूटरी हेल्थ स्कीम में 250 रुपीज डिडक्ट होता है। इसके बाद एम्प्लॉय टीयर वन यानी कि एनपीएस में 6235 डिडक्ट होता है। तो यहाँ टोटल मंथली डिडक्शंस होते हैं 6685 रुपीज, यानी अभी इनकी इन हैंड सैलरी बनती है 73,239 रुपीज। लेकिन देखिए यहाँ पे इन्हें बेसिक पे 47,600 मिलता है तो उसके अकॉर्डिंग सैलरी बनती है। इन्हें ऑलरेडी दो इंक्रीमेंट मिली हुई थी इसलिए इनकी सैलरी इतनी ज्यादा है। जब आप ESIC SSO के एग्जाम को क्लियर कर लोगे और आप जब ज्वाइन करोगे तो आपकी फर्स्ट मंथ से इन हैंड सैलरी बनेगी लगभग 70,000। अब देखते हैं सैलरी के अलावा और क्या क्या पर्क्स एंड बेनिफिट्स है जो आपको यहाँ मिलेंगे।
सीजीएचएस यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट हेल्थ स्कीम के अंडर जो मेडिकल बेनिफिट है वो आपको मिलेगी आपके लिए एंड आपके डिपेंडेंट फैमिली मेंबर्स के लिए। इसी के साथ ईएसआईसी के जो हॉस्पिटल्स हैं उसमें आपको मेडिकल फैसिलिटी मिलती है। हर साल आपको इंसेंटिव एंड बोनस मिलता है। ट्रांसपोर्ट अलाउंस आपको सिटी के अकॉर्डिंग मिलेगा। एक्स क्लास सिटी में अगर आपकी पोस्टिंग रहेगी तो आपको ट्रांसपोर्ट अलाउंस 3600 रुपीज मिलेगा मंथली एंड वहीं बाकी सिटीज में आपको 1800 रुपीज मिलेगा और ट्रांसपोर्ट अलाउंस के ऊपर भी आपको डीए मिलता है। यहाँ आपको एलटीसी मिलेगा आपके लिए एंड आपके डिपेंडेंट फैमिली मेंबर्स के लिए। आप हॉलीडे होम्स की फैसिलिटी ले सकते हो, यानी कि अगर आप किसी टूरिस्ट प्लेस में घूमने जाते हो तो वहाँ ईएसआईसी एम्प्लॉइज के लिए ऑलरेडी बहुत सारे हॉलीडे होम्स बने हुए हैं, वहाँ आप जाके स्टे कर सकते हो। यहाँ आपको लोन की भी फैसिलिटी मिलेगी, तो आप कम इंटरेस्ट पे car loan and home loan ले सकते हो। अगर आपके चिल्ड्रन है तो आपको चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस मिलेगा। इसी के साथ सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉइज को जो भी फैसिलिटीज मिलती है वो सारी फैसिलिटीज आपको यहाँ मिलेगी।
तो ये थी ESIC SSO की सैलरी स्लिप एंड अलाउंसेस। इससे जुड़ा अगर आपका कोई भी सवाल रहता है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो। वीडियो को लाइक कर देना, ज्यादा से ज्यादा शेयर करना और अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। Thank you.